महाराष्ट्र में नई सरकार के गठन को लेकर सस्पेंस लगातार गहराता जा रहा है. मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अपने पैतृक गांव जाने के कारण शुक्रवार को प्रस्तावित जो महायुति की बड़ी और महत्वपूर्ण बैठक थी वो स्थगित हो गई है. वहीं इस पर शिवसेना नेता Sanjay Shirsat ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के आगामी फैसले को लेकर एक बड़ा संकेत दे दिया है. उन्होंने कहा कि जब भी मुख्यमंत्री को किसी बड़े निर्णय पर विचार करना होता है तो वो अपने पैतृक गांव चले जाते हैं. कल शाम तक ये एक बड़ा फैसला वो ले लेंगे, ये उन्होंने कहा. इस देरी के चलते विधानसभा चुनाव के परिणाम घोषित होने के एक हफ्ते बाद भी नई सरकार का गठन नहीं हो सका है. शिवसेना सूत्रों ने बताया है कि अब ये बैठक रविवार को मुंबई में आयोजित होने की संभावना है. वहीं बीजेपी के नेताओं ने कहा कि विधायक दल की बैठक के लिए केंद्रीय पर्यवेक्षकों के आने का इंतजार हम कर रहे हैं. एकनाथ शिंदे ने गुरुवार रात दिल्ली में गृहमंत्री अमित शाह से मुलाकात कर नई सरकार गठन को लेकर चर्चा की. शिंदे ने इसे सकारात्मक बताया और शुक्रवार को मुंबई में चर्चा के अगले दौर की उम्मीद जताई गई थी. हालांकि बीजेपी सूत्रों के मुताबिक शुक्रवार को महायुति की कोई बैठक निर्धारित नहीं थी. आपको बता दें, बीजेपी, शिवसेना और एनसीपी Ajit Pawar गुट के नेताओं ने दिल्ली में शाह और जेपी नड्डा से मुलाकात कर सत्ता के बंटवारे पर चर्चा की है. शिवसेना के अंदर शिंदे के नए सरकार में भूमिका को लेकर मतभेद भी उभर कर सामने आ रहे हैं. कुछ नेता शिंदे को उप मुख्यमंत्री पद स्वीकार करने की सलाह दे रहे हैं, जबकि अन्य का मानना है कि ढाई साल मुख्यमंत्री पद संभालने के बाद ये भूमिका उनके लिए उपयुक्त नहीं होगी. शिवसेना नेता Sanjay Shirsat ने कहा कि अगर शिंदे उप मुख्यमंत्री का पद नहीं लेते तो ये पद उनकी पार्टी के किसी और नेता को मिलेगा. शिवसेना के सीनियर नेता शंभूराज देसाई ने कहा कि पार्टी कार्यकर्ता चाहते हैं कि शिंदे नई सरकार में प्रमुख भूमिका निभाएं. वहीं ये भी कहा गया है कि शिंदे नाराज नहीं हैं और स्वास्थ्य कारणों से ही दारे अपने गांव गए हैं. उन्होंने ये भी स्पष्ट किया कि बैठक ना होने पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चर्चा संभव है. महाराष्ट्र में दो सौ अट्ठासी सदस्यीय विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने एक सौ बत्तीस, शिवसेना ने सत्तावन और एनसीपी Ajit Pawar गुट ने इकतालीस सीटें जीती. नई सरकार का शपथ ग्रहण अगले हफ्ते होने की संभावना है. हालांकि सत्ता बंटवारे और शिंदे की भूमिका को लेकर चल रही खींचतान के कारण इस पूरी प्रक्रिया में देरी हो रही है. महायुति की रविवार को प्रस्तावित बैठक में इस दिशा में बड़ा फैसला लिया जा सकता है और महाराष्ट्र में नतीजे आए दिन अब छह दिन बीत चुके हैं, लेकिन मुख्यमंत्री पद पर सस्पेंस अभी भी बना हुआ है. इस मुद्दे पर महायुति में शामिल तीनों पार्टियों के नेताओं की अमित शाह और जेपी नड्डा से बैठक भी हो चुकी है और एक घंटे चले इस मंथन में सीएम के नाम पर मुहर नहीं लगी.
हालांकि शिंदे गुट के मुताबिक मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ बैठक में अपनी ओर से ये ज़रूर कह इशारा कर दिया है कि उन्होंने अपनी डिमांड्स भी रख दी हैं और शिवसेना के लिए विधान परिषद के अध्यक्ष पद की मांग के साथ बारह मंत्री पद की मांग उन्होंने की है. इनमें गृह मंत्रालय और शहरी विकास समेत कई अहम विभाग शामिल होंगे. शिंदे ने अमित शाह से अपील की कि वो पालक मंत्री यानी कि गार्डियन मिनिस्टर देते समय भी शिवसेना का उचित सम्मान बनाए रखें. तो अब वो गांव जाने वाले हैं. इस खबर से जुड़ी हुई आपको सभी अपडेट देंगे. शिंदे जब गांव जाते हैं बड़ा फैसला लेते हैं, क्या बड़ा फैसला हो सकता है वो उस पर खास नज़र रहेगी.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।